Hello friends, taste with MAMTA की किचन से मैं MAMTA Sharma देवभूमि Uttrakhand से आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब चल रहा में बनाई है साबूदाने की खीर। तो ये देखिए कितनी बढ़िया सी बनी है। और कई लोगों की शिकायत होती है कि हमारी खीर फट जाती है और बर्तन में चिपक जाती है, दूध फट जाता है। तो आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करूँगी कि आप एक बार मेरी इस recipe के साथ बनाइए तो आपकी खीर कभी भी ना फटेगी, ना जलेगी, ना चिपकेगी और ना ही आपका दूध फटेगा। और कई बार कई लोग कहते हैं कि गुठलियाँ बन जाती हैं, तो ये देखिए मैं आपके सामने दिखा रही हूँ। तो आज के बाद आपकी गुठलियाँ भी नहीं बनेगी। तो चलिए आइए देखते हैं इनको कैसे बनाते हैं, ठीक है। चलिए आइए। तो गाइस, ये व्रत में साबूदाने की जो खीर खाई जाती है उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी करीब साबूदाना भिगो के रखा था अभी आधे घंटे पहले। तो ये बहुत अच्छे से इसने पानी को सारा सोख लिया है, बस ज़रा सा इसमें रह गया है। कोई बात नहीं, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो अभी क्या है, ये देखिए इसको मैं दबा के आपको दिखाती हूँ। तो ये आ, हल्का तो हो चुका है, लेकिन अभी ये प्रॉपर ही तरीके से अभी ये भीगा नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा ही हल्का हल्का भी अंदर से कच्चा ही है, तो कोई बात नहीं। इसको हम क्या करेंगे, बाकी जब हम खीर बनाएंगे तो इसको दूध में ही पका लेंगे, तो उसमें ये बहुत अच्छे से पक जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब गैस की तरफ को चलते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने गैस पे एक भगोना रखा हुआ है छोटा सा। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो इसमें हमने ड्राई फ्रूट्स डालने हैं वो हम थोड़ा सा सौटी से कर लेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, सबसे पहले इसमें थोड़ा सा घी डालूँगी। ये देखिए, ये मैं बहुत ज़्यादा तो खैर नहीं डालूँगी, आधी चम्मच करीब इसमें घी डाला है मैंने। आप चाहें तो इसको अलग से भी सौटी कर सकते हैं, लेकिन इसका मैं एक रीज़न भी आपको बताती हूँ मैंने इसी भगोने में क्यों किया है। अगर आपके पास नॉन स्टिकी पैन है, आप उसमें बना रहे हैं तो तो आपको इस तरह से इसमें ऑयलिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन फिर भी कोशिश कीजिए कि उसमें भी थोड़ा सा आप घी से या जिससे भी आप बनाएंगे उसमें थोड़ा सा ग्रीसिंग कर लीजिए, क्योंकि उससे क्या होगा, कई लोगों की शिकायत होती है ना कि हमारा जो साबूदाना है या खीर हम कुछ भी बनाते हैं वो चिपक जाता है। तो इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो वो कभी नहीं चिपकेगा, ठीक है। तो मैंने इसमें बहुत थोड़ा सा आधी चम्मच करीब हल्का सा घी डाला है। तो अभी मैं इसी में क्या करूँगी, थोड़ा सा ड्राई फ्रूट इसमें हल्के से भून लूँगी। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने थोड़ा सा बादाम लिए हैं और ये थोड़ा सा मैंने ये जो कट पीस के वो आते हैं ना काजू, तो मैंने इस तरह से एक ही पैकेट ले रखा है। तो आप भी चाहे मार्केट में आराम से मिल जाते हैं ये, और इसे हमें अलग से काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो ये बहुत सही रहते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है।
तो ये भुन चुके हैं अच्छे से, अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो ड्राई फ्रूट्स मैंने निकाल लिए हैं इसमें और अब मैं इसको इस तरह से ग्रीस कर लूँगी ताकि ये चिपके ना। तो इसीलिए मैंने इसी पैन का इस्तेमाल किया है दोनों कामों के लिए, ठीक है। ये बहुत इजी रहता है और कोई दिक्कत नहीं होती, आपको दो दो बर्तन लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस तरह से मैं इसको ग्रीस कर लेती हूँ। ये जो साबूदाना है ना, इसको हम इसमें से निकाल के इसमें थोड़ा सा डाल लेंगे। थोड़ा पानी को निखार लेंगे ऐसे हल्का सा। ये देखिए, ये सारे मैंने डाल दिए हैं और अब हम इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे, ठीक है। थोड़ा सा भूनेंगे, ज़्यादा नहीं। इसको हमने कोई कलर नहीं देना है, बस इसका पानी सुखाना है। तो ये मैंने भून लिया है ना, काफ़ी अच्छे से इसका पानी सूख गया है। अब ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें दूध डाल देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको और इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये पूरे पक्के ऊपर तैरने ना लगे और बिल्कुल ट्रांसपेरेंट से ना हो जाए, ठीक है। तो इसको ट्रांसपेरेंट करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी पता चलता है कि ये अंदर तक कुक हो गए हैं। यही इसकी असली पहचान होती है। तो जब तक ये कुक हो रहा है ना, हम इसी हाथ क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर हो तो ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा उससे फ्लेवर आता है, बहुत अच्छा इसका टेस्ट होता है। तो उस खीर में इलायची पाउडर का वैसे भी बहुत बड़ा रोल होता है, आपको पता ही है। तो इस तरह से इसको बीच बीच में हिलाते रहिए और इसको अच्छे से कुक होने दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है और अच्छे से गाढ़ी भी हो गई है। मैंने इसमें एक कटोरी साबूदाने में आधा लीटर करीब दूध का इस्तेमाल किया है। ये देखिए कितना सारा ये बन गया है। तो अब ये तैयार हो गया है ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें इसी बीच अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी ऐड कर देंगे। चीनी कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही कीजिएगा, ठीक है। और अब चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। कई लोगों की जो शिकायतें होती हैं वो आज सारी दूर हो जाएंगी, क्योंकि ये देखिए आप देख सकते हैं कई लोग कहते हैं कि हम साबूदाना बनाते हैं, हमारी गुठलियाँ सी बन जाती हैं, बर्तन में चिपकता है। तो ये देखिए ना ये बर्तन में चिपका है, ना इसमें कोई गुठलियाँ हैं। मैं आपके सामने प्रूफ दिखा रही हूँ बिल्कुल। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बनी है और असली खीर ऐसे ही बनाई जाती है साबूदाने की।
तो ये चिपकता क्यों है और गुठलियाँ क्यों आती हैं, वो आप खुद समझ जाएंगे कि आप लोगों के साथ ऐसी प्रॉब्लम क्यों होती है, है ना। तो अगर आप इस recipe से बनाएंगे तो आपकी recipe कभी भी फेल नहीं होगी। और हाँ, कई लोगों की शिकायत होती है दूध फट जाता है, तो दूध इसलिए फटता है कि या तो वो ठंडा दूध डालते हैं या फिर कहीं ना कहीं वो कच्चा दूध इस्तेमाल कर लेते हैं शायद। तो दूध हमेशा बॉइल्ड डालिए और दूध गर्म ही डालिएगा, ठीक है। तो आपका दूध इसमें कभी भी नहीं फटेगा। अगर ठंडा डालेंगे या पहले से गर्म किया हुआ रख देंगे तो वो फट जाता है। तो ये छोटे-छोटे टिप्स होते हैं जिसकी वजह से हमारी recipe कभी-कभी ख़राब हो जाती है। तो आप इस तरह से बनाइए, इंजॉय कीजिए। तो अब मैं क्या करूँगी, ये सब तैयार हो गया है तो मैं एक बोल पहले बिना ड्राई फ्रूट के इसको निकाल लेती हूँ, क्योंकि मेरे इन-लॉज नहीं खा पाते हैं ड्राई फ्रूट्स, तो मैं पहले ही इसको किनारे कर लेती हूँ। उनको चबाने में प्रॉब्लम होती है ना, तो इसलिए मैंने एक कटोरी भर के पहले किनारे कर लिया है। तो आइए अब मैं इसको आपको सर्व करके दिखाती हूँ। चलिए, तो ये देखिए, ये मैंने इसमें एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है। तो ये जो मैंने रोस्ट किए हुए सारे ड्राई फ्रूट्स थे ना, अब मैंने ये फाइन चॉप कर लिए हैं। जो बादाम था वो था, सब मैंने चॉप कर लिया है और साथ में किशमिश भी मिक्स कर दी है। तो अब मैं इसे गार्निश करूँगी। तो आप भी इसको बनाइए, इंजॉय कीजिए। मैं भी क्या करती हूँ, जब जब नवरात्रे होते हैं या कोई भी व्रत होता है तो कोशिश करती हूँ रोज़ थोड़ा-थोड़ा अलग-अलग डिशेस बनाऊँ। तो आज के लिए मैंने ये दो तीन तरह की चीज़ें बनाई हैं, मैं भी आपको दिखाती हूँ। तो आप भी इसे इंजॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको मेरी ये recipe पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके उसे लाइक कीजिए, subscribe कीजिए एंड Share कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने क्या-क्या बनाया है आज। ये मैंने नारियल की चटनी बनाई है, जो falahar बनाई है बिल्कुल सेंधा नमक के साथ। सेंधा नमक के आलू बनाए हैं, ज़ीरा आलू, यहाँ पे दही लिया है और ये साबूदाने की खीर बनाई है। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए
और आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं।